Hello friends, welcome to Zuber mobile YouTube channel. तो गाइस, बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी, कोई भी मीडियाटेक का नई सिक्योरिटी जो ऑथ बाईपास हुआ है उसके थ्रू वर्क करने पे जो पीसी है वो रिस्टार्ट हो रहा था और ब्लू स्क्रीन में एरर आ रहा था। खासतौर पे विंडो 10 में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी लोगों को। तो अपने जो सॉफ्टवेयर कोर्स सीखने वाले मेंबर्स हैं उनको भी ये वाली प्रॉब्लम आ रही थी। तो किसी ने मेरे को वीडियो बना के सेंड करी है, तो ये वीडियो आप देख सकते हो। जैसी ही UMT में यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन है एम टी के वन क्लिक या अनलॉक टूल से भी किसी भी टूल से करते हैं तो पीसी जो है वो रिस्टार्ट हो जाता है। रिस्टार्ट के बाद इस टाइप की ब्लू स्क्रीन आ जाती है। तो आप देख सकते हो वीडियो में पीसी जो है वो रिस्टार्ट हुआ, रिस्टार्ट के बाद और ब्लू स्क्रीन पीसी ऑफ होता है, ऑफ होकर ब्लू स्क्रीन आ जाती है फ़ोन कनेक्ट करने पे। तो आखिर ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है? और बहुत से लोग विंडोज़ भी चेंज कर देते हैं, उसके बाद भी सेम प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। और बहुत से मेंबर्स को ये प्रॉब्लम हो रही है जिसकी वजह से बहुत से लोग अभी तक विंडोज़ सेवन ही यूज़ कर रहे हैं। तो इसका सोल्यूशन क्या है और आपको ये फिक्स कैसे करना है, वीडियो हो सकता है कि थोड़ी सी लंबी हो जाए लेकिन वीडियो हेल्पफुल रहेगी। अगर आप वीडियो को कंप्लीट फॉलो करोगे तो आपके में ये प्रॉब्लम जो है वो सोल्व होगी, नहीं करोगे तो चांस नहीं है कि आप इसको कंप्लीट ये जो प्रॉब्लम आ रही है ये फिक्स कर सको। तो इसका एक ही कारण है, ये जो नई सिक्योरिटी बाईपास हुई है वो हुई है लिब यूएसबी के थ्रू। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको फॉलो क्या क्या करना है। सबसे पहले आपको कंट्रोल पैनल में जाना है। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद आपने जितने भी मीडियाटेक के ड्राइवर इंस्टॉल कर रखे होंगे उसको अनइंस्टॉल कर देना। अब मेरे को नहीं पता कि आपने कितने इंस्टॉल कर रखे हैं कितने नहीं, बाकी जो हमारे सॉफ्टवेयर कोर्स में उनको तरीके से बताए गए हैं कि कौन कौन से ड्राइवर इंस्टॉल करने चाहिए और कौन से नहीं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ सिंपली। सबसे पहले आपको क्या स्टेप लेना है, सबसे पहले आपको जो भी मीडियाटेक का ड्राइवर है उसको अनइंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पे देखो, ये मैंने ओप्पो क्वालकॉम का ओप्पो क्वालकॉम मीडियाटेक का जो यूएसबी ड्राइवर होता है ओनली वो इंस्टॉल कर रखा है मीडियाटेक को ड्राइवर्स के लिए। इसको मैं इंस्टॉल कर दूंगा सिंपली, राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल कर दिया मैंने। सबसे पहले आपको मीडियाटेक का ड्राइवर जो है वो अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको लिब यूएसबी टाइप करना है यहाँ पे, ठीक है। लिब यूएसबी टाइप टाइप करने पे यहाँ पे अनइंस्टॉल लिब यूएसबी इस टाइप से कर कर आएगा। ओपन फाइल लोकेशन पे जाना है। ओपन फाइल लोकेशन पे जाने के बाद जस्ट वेट, ये अनइंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अनइंस्टॉल कर देना है अपने मीडियाटेक के ड्राइवर। उसके बाद आप यहाँ पे जाओ तो लिब यूएसबी लिख सकते हो या फिर आप लिख सकते हो फिल्टर विजार्ड, ठीक है। I think spelling गलत, फिल्टर फिल्टर विजार्ड टाइप करते ही आपको इस टाइप का आइकन आएगा। ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करते ही आपका लिब यूएसबी ड्राइवर जो है वो ओपन हो जाएगा। आपको ये नीचे का ऑप्शन दिखेगा रिमूव डिवाइस ऑल फिल्टर, ठीक है। इस पर मार्क लगा के नेक्स्ट पे क्लिक करना है और उसके बाद जितने भी आपके जो डिवाइस होंगे फिल्टर वाले वो सब रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। रिमूव फिल्टर पे एक बार कर देना है, ड्राइवर इंस्टॉल करना है, उसके बाद ये करना है, उसके बाद इंस्टॉल अ डिवाइस पे जाके नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। इसको मैं मिनिमाइज़ कर दूंगा, इसको आपको मिनिमाइज़ कर देना है। जो जो मैं फॉलो कर रहा हूँ सेम आपको फॉलो करना है। उसके बाद नीचे आपको एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, लिंक पे जाके आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा और वो आप डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड में आपको ये सेटअप जो है वो डाउनलोड हो जाएगा, जिसका नाम है ड्राइवर इंस्टॉलर साइन। ये अनलॉक टूल की तरफ से एक टूल है, इसमें आपको अनलॉक टूल की ज़रूरत नहीं होगी। ये विदाउट अनलॉक टूल पे लॉगिन करें आप ओपन कर पाओगे डाउनलोड करके।
ठीक है, ओपन करने के बाद आपको ये जितना भी सब कुछ मार्क है इसको मार्क रहने देना है और ये जो लिब यूएसबी ड्राइवर है इसको अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। आपके में कौन से वर्जन का इंस्टॉल होगा ये इसी वजह से आपको अनइंस्टॉल कर देना है क्योंकि डाउनग्रेड वाले में प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं यहाँ पे सिंपली कंट्रोल पैनल में जाके लिब यूएसबी जो है मेरा इसको मैं अनइंस्टॉल कर दूँगा। ओके, ये वाली प्रॉब्लम मेरे में नहीं आ रही थी, मैं कोशिश कर रहा था कि ये प्रॉब्लम मेरे में आए और मैं इसका सॉल्यूशन निकाल सकूँ। तो ये मैंने जिसके में ये प्रॉब्लम आ रही थी उनका टीम व्यूअर से कनेक्ट करके प्रॉब्लम चेक करी थी और उसके बाद जो परफेक्ट सॉल्यूशन था हर पीसी में मैं ट्राई कर चुका हूँ, सब में वर्किंग है। तो सेम जो जो मैंने करा था वो मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ। तो ये आपको डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है, ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जितना भी इस पर मार्क लगा हुआ है इस पर मार्क रहने देना है और इंस्टॉल ड्राइवर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप इंस्टॉल ड्राइवर पे क्लिक करोगे ये lib U S B, Qualcomm MediaTek driver, visual C plus plus two thousand eight, ten, two thousand fifteen ये इंस्टॉल हो जाएगा। इसको इंस्टॉल होने देना है, वेट कर लेना है, ठीक है। मैं इसको सिंपली यहाँ पे मिनिमाइज़ कर देंगे। ये नया वाला लिब यू एस बी है जो इसने अभी अभी डाउनलोड करवा के इंस्टॉल करवाया है। यहाँ पे सब कुछ डन हो गया। ये जिन जिसने फेल बताया मतलब कि ये मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है, ठीक है। मैं इसको क्लोज़ कर दूंगा। अब यहाँ पे देखो कि प्रॉब्लम क्या थी, अगर आप इस टूल से वर्क करोगे तो पीसी जो है वो रिस्टार्ट हो रहा था, ब्लू स्क्रीन आ रही थी। अनलॉक टूल से कर रहे थे तब भी सेम प्रॉब्लम आ रही थी। तो अभी मैं ट्राई करूँगा, ठीक है, जो भी हमारा ऑथ बाईपास करके वर्क करने वाला प्रोसेस होगा उसको मैं ट्राई करके आपको दिखाऊंगा। फॉर एग्जांपल अब ये मैटर नहीं करता कि आप ये काम किस में कर रहे थे, ठीक है। अगर आप एम टी के से कर रहे थे, यू एम टी में एरर आ रहा था तो आपको यू एम टी में जो भी आप काम कर रहे थे वही सेम प्रोसेस ये फॉलो करने के बाद आपको करना है। तो अभी मैं simply volume plus minus press करके डाटा केबल लगा देता हूँ, मीडियाटेक में कनेक्ट करूँगा फ़ोन को, और ये मैंने अभी यहाँ पे डाटा केबल लगाई। तो प्रॉब्लम क्या थी कि पीसी रिस्टार्ट हो रहा था, ब्लू स्क्रीन में जा रहा था। प्रॉब्लम ये थी हमारे में फ़ोन जो है वो कनेक्ट हो चुका है और ओथ बाईपास नहीं हुआ, ठीक है। Open error system com three again try करेंगे, देखते हैं तो रिपार्टीशन पे मार्क करके, क्योंकि ये प्रॉब्लम सिर्फ आप यू एम टी में नहीं आएगी, अगर आप एम सी टी बाईपास टूल से ओथ बाईपास करोगे तब भी आएगी, क्योंकि ये जो नया मीडियाटेक का प्रोटोकॉल है इसमें प्रॉब्लम होती है जो विंडो टेन में सिक्योरिटी रीज़न पे पीसी जो है वो रीस्टार्ट हो जाता है। तो अभी फ़ोन कनेक्ट करा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो चेक करना कि इसने क्या बताया, लिब यू एस बी एरर। ये सब कुछ फॉलो करने के बाद आपको ये एरर आ सकता है, लिब यू एस बी एरर, और मीडियाटेक का पोर्ट जो है आपका कनेक्ट रहेगा, क्योंकि और ये अगर आप यहाँ पे यू एम टी से वर्क कर रहे होते, एम टी के वन क्लिक, ये जो जो आपने प्रोसेस फॉलो मैंने आपसे करवाया है, ये वर्क करने के बाद आपके में इस टाइप का प्रॉब्लम, इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है लिब यू एस बी। तो इसको फिक्स करने के लिए जो अभी मैंने आपका ओपन करवाया है lib U S B thirty two filter, ये ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे मीडियाटेक का पोर्ट दिखेगा, वही सेम पोर्ट दिखेगा जो आपके डिवाइस मैनेजर में आ रहा होगा मीडियाटेक कनेक्ट करने के बाद। तो इस पर मार्क करके इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है और उसके बाद अब आपका जो मीडियाटेक का पोर्ट है, जो फिल्टर है, वो इंस्टॉल हो चुका है। अब फ़ोन को आपको दोबारा से कनेक्ट करना है, उसके बाद इस टाइप की प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो अभी मैं इसको नए पोर्ट में कनेक्ट करवाऊँगा। तो अभी मैं सिंपली अगेन बूट डिवाइस पे क्लिक करूँगा और देखेंगे ये जो लिब यू एस बी का एरर आ रहा था या नहीं आ रहा है, ठीक है। अभी मैंने डाटा केबल लगाई सिंपली इसमें, कॉम थ्री एरर अगेन, ठीक है। जो बाईपासिंग ऑथ में जो प्रॉब्लम आ रही थी वो अब यहाँ पे फिक्स हो चुकी है और जो Pc restart की प्रॉब्लम थी वो भी फिक्स हो चुकी है। तो इसमें आपको विंडोज़ वगैरह चेंज नहीं करनी होती है, सिंपल सा प्रोसेस है, इसको आपको फॉलो करना होता है। और ये जो भी प्रॉब्लम आ रही थी लिब यू एस बी डिटेक्ट नहीं कर रहा था, वो भी हमने कर दिया। आई होप कि आप समझ पाए होंगे कि किस टाइप से आपको ये प्रोसेस करना है। अगर उसके बाद भी आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो नीचे डिस्क्रिप्शन, नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर आप सही से फॉलो करते हो ये जो मैंने बताया है तो आपके में इस टाइप की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको उसके बाद भी प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना, उम्मीद है कि मैं आपका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। तो यही थी आज की video, bye, take care, thanks for watching.